Hello friends, welcome to our channel multibagger world. तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं एक मल्टीबैगर पेनी स्टॉक की, जो कि प्राइस यहाँ पर रखता है करीब दो से तीन रुपए के बीच का। और ये जो कंपनी है ये है केबीसी ग्लोबल, जो कि पार्ट है कारदा कंस्ट्रक्शन का। तो इस स्टॉक के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो कारदा कंस्ट्रक्शन करती क्या है, ये बिल्डिंग डेवलपमेंट का काम करती है और कंस्ट्रक्शन का कॉन्ट्रैक्ट भी लिया करती है। तो यहाँ पर सबसे बड़ा जो प्रोजेक्ट है वो रेजिडेंशियल कमर्शियल अपार्टमेंट बनाने का इनका सबसे ज़्यादा यहाँ से रेवेन्यू जनरेट करते हैं। और दूसरा जो पार्ट है इनका वो यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग यानी कि कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू भी यहाँ पर ये रेवेन्यू जनरेट किया करते हैं। कंपनी के बारे में यहाँ पर जानने को कुछ नहीं है, हम आगे चलेंगे और आगे जानेंगे हम इसकी डिटेल में। तो गाइस आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूँगा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा में शेयर करें ताकि ज़्यादा लोग हमारे चैनल के साथ जुड़ सके और सभी को मार्केट में प्रॉफिट हो सके। तो गाइस वेबसाइट पर विजिट कर कर हम ये तो जान ही चुके हैं कि कंपनी करती क्या क्या है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये जिस सेगमेंट में काम करती है वहाँ लो टू प्रीमियम क्वालिटी के यहाँ पर अपार्टमेंट बनाया करती है। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्रीमियम वालों के लिए ही रखा जाए या लो वालों के लिए, लो से प्रीमियम तक के अपार्टमेंट बनाकर यहाँ पर सेल किया करते हैं। इनके अभी जो करंटली प्रोजेक्ट चल रहे हैं सेवनटीन प्रोजेक्ट अंडर कंस्ट्रक्शन चल रहे हैं और थ्री पर अभी इन प्रोजेक्ट्स की प्लानिंग चल रही है। और जो अफोर्डेबल इनके अपार्टमेंट रहा करते हैं वो फिफ्टी परसेंट रहा करते हैं और मीडियम वाले ये रखते हैं ट्वेंटी फाइव परसेंट के और प्रीमियम ट्वेंटी फाइव परसेंट के अपार्टमेंट ये रखा करते हैं। और जो यहाँ पर इनका प्रोजेक्ट रहा करते हैं उसमें इनकी 69 परसेंट की ओन एसेट्स रहा करते हैं और 31 परसेंट का जेवीज के रहा करते हैं। और जो इनकी प्रोजेक्ट ऑफरिंग रहा करते हैं इस ऑफर में इनके रेजिडेंशियल एरिया है जो वो 56 परसेंट रहा करता है, कमर्शियल 6 परसेंट रहता है और रेजिडेंशियल कम कमर्शियल एरिया जो होता है वो यहाँ पर 38 परसेंट का होता है। और इनके रेवेन्यू की बात की जाए तो रेवेन्यू यहाँ पर जनरेट किया करते हैं रियल एस्टेट से 72 परसेंट का और सिविल कॉन जो कंस्ट्रक्शन का इनका कॉन्ट्रैक्ट मिला करते हैं इस बिजनेस से ये 28 परसेंट का रेवेन्यू जनरेट किया करते हैं। तो यहाँ पर ये यहाँ पर जो कॉन्ट्रैक्ट वाला काम है इसको ये इंक्रीज करना चाहते हैं कुछ ही टाइम में और यहाँ रियल एस्टेट के काम को थोड़ा सा कम करना चाहते हैं क्योंकि इस बिजनेस से डेट कंपनीज के ऊपर ज़्यादा बढ़ता है और सिविल जो कॉन्ट्रैक्ट्स मिला करते हैं इस बिजनेस में प्रॉफिट के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं और डेट के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। इनके जो 12 अंडर हैंड प्रोजेक्ट चल रहे हैं इसकी जो वर्थ यहाँ पर देख सकते हैं 184 करोड़ की यहाँ पर वर्थ बनी हुई है। और कंपनी के बारे में अभी हम थोड़ा सा और डिटेल में अगर जानते हैं तो यहाँ पर जो इनका सेलेबल एरिया है वो यहाँ पर काफ़ी बड़ा है और यहाँ पर जो इनका डेवलपमेंट टोटल सीलेबल एरिया है इनके पास लाख स्क्वायर फीट का जो सीलेबल एरिया है जो कि इनको डेवलप करना है। और इस डेवलपमेंट के लिए डीसीपी रियल एस्टेट्स के साथ इन्होंने एमओयू साइन किया है, जिनके साथ ये मिलकर, जिनके लिए यहाँ पर ये सीलेबल एरिया को डेवलप करेंगे। तो यहाँ पर दूसरी कंपनी को अभी एंट्री नहीं देंगे। एमओयू का ये मतलब होता है कि अब सिर्फ यही कंपनी उसके डेवलपमेंट का काम देखेगी। और इनके पास जो एरिया नासिक में है जहाँ पर ये अभी काम चल रहा है, चार हज़ार चार सौ बासठ स्क्वायर मीटर का एरिया पर अभी इनका रेजिडेंशियल और कमर्शियल अपार्टमेंट यहाँ पर बनाए जा रहे हैं। रेजिडेंशियल कम कमर्शियल सभी बनाए जा रहे हैं यहाँ पर। और इनका फोकस की बात की जाए, जो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर जो इनका रियल एस्टेट का बिजनेस है वहाँ पर ये अपने बिजनेस को थोड़ा सा कम करना चाहते हैं और जो सिविल कॉन्ट्रैक्ट वाला काम है और जॉइंट वेंचरिंग वाला काम है इसमें ये अपना स्टेक बढ़ाना चाहते हैं, यानी कि यहाँ पर इंटरेस्ट ज़्यादा दिखाना चाहते हैं, क्योंकि कंपनी के ऊपर यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जो डेट है बढ़ चुका है इन रियल एस्टेट बिजनेस के थ्रू। तो यहाँ पर अब ये सिविल कॉन्ट्रैक्ट और जॉइंट वेंचर में ज़्यादा पार्टिसिपेट कर कर यहाँ अपना डेट कम करना चाहते हैं और अपना बिजनेस को और आगे बढ़ाकर इसी फील्ड में अपने आप को प्रॉफिटेबल बहुत ज़्यादा बनाना चाहते हैं। तो अभी स्टॉक का प्राइस जो देखने को मिलेगा वो बहुत कम है और आगे चलकर ये जो प्राइस है दो रुपये से पच्चीस रुपये भी हो सकता है, क्योंकि इनका जो फोकस है वो एकदम पॉजिटिव देखने को मिल रहा है।
शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट के लिए एक Demate Account की ज़रूरत होती है, तो आप हमारे साथ Upstox में अपना Demate Account ओपन करवा सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा।
कंपनी के फाइनेंस पर आते हैं तो कंपनी का जो करंट मार्केट प्राइस चल रहा है टू पॉइंट सेवेंटी रुपीज़ पर अभी ये करंट ट्रेड कर रहा है। 166 का इसका मार्केट कैप है। ये एक बहुत ही स्मॉल पेनी स्टॉक यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा आपको। इस कंपनी के ऊपर डेट की बात करें तो 104 करोड़ का डेट है। कैश फ्लो यहाँ पर माइनस में चल रहा है क्योंकि अभी करंटली बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट इनके चल रहे हैं जो कि यहाँ पर ये 2027 तक टोटल कंप्लीट कर कर ख़त्म करना चाहते हैं और जो भी इनकी बिजनेस है उसमें जो भी चेंजेस करना चाहते हैं वो मैं आपको बता चुका हूँ। और यहाँ पर कंपनी के पास जो नेट प्रॉफिट है 8.73 करोड़ का जो प्रॉफिट निकल कर आया था वो इसके मुकाबले बहुत ही कम है। तो यहाँ पर कंपनी के ऊपर डेट काफ़ी ज़्यादा है, एसेट अच्छे हैं इसके पास, एसेट काफ़ी ज़्यादा है कंपनी के पास और इंडस्ट्री पीई भी काफ़ी अच्छा बना हुआ है। कंपनी के बारे में अगर नेगेटिव पॉइंट देखे जाए तो यहाँ पर जो प्रमोटर्स होल्डिंग है 69.16% की दिसंबर 2019 में जो रहा करती थी, यहाँ पर कंटिन्यूअसली कम होते होते यहाँ पर सिर्फ twelve percent, twelve point seventy six percent की बची हुई है, जो कि बहुत ही नेगेटिव पॉइंट है। आप यहाँ पर देख सकते हैं एफ I I's भी यहाँ पर अपना बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाया करती थी, तो यहाँ पर एफ I S ने भी अपनी होल्डिंग हटा ली है। डी I S भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाया करती थी, इसने भी अपनी होल्डिंग हटा ली है।
और यहाँ पर अब जो होल्डिंग सबसे ज़्यादा पड़ी हुई है वो पब्लिक के पास होल्ड है, क्योंकि इन्होंने अपनी होल्डिंग कम कर कर पब्लिक में सेल कर दी है, वहाँ से काफ़ी ज़्यादा पैसा मार्केट से इन्होंने उठा लिया है अपने शेयर सेल कर कर। ये आगे चलकर अपने बिजनेस को संभालेंगे अच्छी तरह से और यहाँ पर जो स्टेक इन्होंने मार्केट में सेल किए हैं उसे वापस बाय बैक भी ये करेंगे, ताकि इनकी कंपनी पर एफ I S और डी I S का भी भरोसा यहाँ पर बढ़ सके। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो कंपनी के ऊपर जो है वो रेड फ्लैग लगा हुआ है, यानी कि कंपनी के जो प्राइजेस हैं, स्टॉक के जो प्राइजेस हैं उसको कंटिन्यूसली मैनिपुलेट किया जा रहा है। प्राइजेस ऊपर ले जाए जाते हैं फिर नीचे ले जाए जाते हैं, ये यहाँ पर गेम चल रहा है, जिस वजह से इस कंपनी के ऊपर रेड फ्लैग लग चुका है। कंपनी की यहाँ पर फाइनेंशियल चार्ट्स अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलेगा। जो प्रॉफिट है वो पिछली बार के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा जंप किया है, रेवेन्यू यहाँ पर ऊपर की तरफ उठा है और यहाँ पर 2022 की बात की जाए तो थोड़ी सी गिरावट यहाँ पर देखने को मिली है, बट पिछली रिजल्ट के मुकाबले यहाँ पर रेवेन्यू तो उतना का उतना ही देखने को मिल रहा है, बट यहाँ पर प्रॉफिट्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ते हुए देखने को मिले हैं। तो आगे चलकर इस कंपनी में जो भी चेंजेस हों तो वहाँ पर ये कंपनी अपने डेट को कम करे और अपने प्रॉफिट्स को बढ़ाए और वहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग जो प्रोजेक्ट और जॉइंट वेंचर वाला काम है वहाँ पर ये ज़्यादा फोकस कर कर अपने आप को चेंजेस करना चाहते हैं और आगे चलकर शायद कर भी लेंगे। तब इस स्टॉक का जो प्राइस है ये आपको दो रुपये का नहीं बल्कि पच्चीस तीस रुपये का देखने को मिल सकता है। कंपनी के स्टॉक के प्राइसेस के साथ वैसे भी मैनिपुलेशन किया जा रहा है और इसका लो जो है वो दो रुपये तेरह पैसे का इन्होंने बनाया था। तो यहाँ पर अभी आप स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं अपने रिस्क पर, जो भी इसमें गेम चल रहा है उसके बीच में आप जाकर यहाँ पर काफ़ी अच्छा प्रॉफिट निकाल सकते हैं। ट्वेंटी एट रुपीज़ पर ये हाई बना चुका है और टू रुपीज़ का इसने लो बनाया है। तो अब टू रुपीज़ के आसपास ये फिर से देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर एंट्री लेते हैं। तो फिर से अगर मैनिपुलेशन के थ्रू इस स्टॉक के प्राइस को ट्वेंटी रुपीज़ तक ले जाया जाए या टेन फिफ्टीन रुपीज़ तक भी ले जाया जाएगा तो आपका जो पैसा है वो दस से पंद्रह गुना भी हो सकता है। तो बस इसमें जो भी इन्वेस्टमेंट करें अपने रिस्क पर करें, अपनी एनालिसिस करने के बाद करें और सोच समझ कर करें जो भी करना है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तो अभी के लिए गुड बाय, शुक्रिया, धन्यवाद।